जय हिंद, स्वागत है आपका आपके प्यारे से YouTube channel GK underline study में। तो आज हम आपको 17 february english exam के लिए सभी सब्जेक्टिव प्रश्न बताने वाले हैं जो आपके कल के एग्जाम में रहने वाला है। सिर्फ आपको पैटर्न समझने का जरूरत है, क्योंकि इस पैटर्न पर हमेशा हर साल जो प्रश्न रहता ही है। जैसे हो गया लेटर हो गया, मैसेज हो गया, एप्लीकेशन हो गया, नोटिस हो गया, ये सभी को आपको सिर्फ फॉर्म पता होना चाहिए, तो आपको इसे अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। साथ ही साथ Bihar board यह भी चाहता है कि आप बनाए क्वेश्चन को, क्योंकि आपको पैसेज देगा बनाने के लिए, ऐसे लिखने के लिए देगा। ये सभी तो लिखना आसान ही है, पैसेज आपको दिया रहेगा और नीचे में क्वेश्चन आंसर दिया रहेगा, उसका आपको बनाना है, तो उसमें नंबर उठाना बहुत आसान है। लेकिन जो आपको जिसका फॉर्म पता होना चाहिए आपको, वो हम आपको यहाँ पर ही बताने वाले हैं। तो चलिए बिना समय को गवाए आपको सभी का फॉर्म बता देते हैं। तो पहले जो यहाँ पर आपको पंद्रह नंबर में पूछा जाएगा और पंद्रह नंबर आप जो इस वीडियो के बाद अच्छे तरीके से उठा सकते हैं कि इसमें तीन प्रश्न ही आपको बनाना है। हम आपको इसमें लेटर बताएंगे, मैसेज बताएंगे और जाके नोटिस बताएंगे। अगर आपको याद है एप्लीकेशन तो एप्लीकेशन भी लिख सकते हैं। तो पहले हम लोग लेटर जानते हैं कि इसका फॉर्म क्या होता है और इसे किस प्रकार से लिखा जाता है। तो इस तरह से इसका फॉर्म रहता है, ये आपका पांच नंबर में पूछा जाएगा कि write a letter to your younger sister congratulating her on securing good marks in class ninth. जो है ना आपको एक पत्र लिखना है अपने छोटी बहन के पास और उसे बधाई देते हुए कहना है कि उस, उन्होंने जो है ना एक नाइन्थ क्लास में एक अच्छा मार्क्स ग्रहण किया है। तो इसी के बारे में आपको यहाँ पर एक लेटर लिखना है। तो इसके लेटर के लिए यहाँ पर इसका जो फॉर्म है वो आपको ध्यान में रखना होगा और जो इसका बीच वाला पार्ट होता है, मिडिल पार्ट, उसे आप आसानी तरीके से लिख सकते हैं। इससे देखकर आप घबराइएगा नहीं कि इसे कैसे लिखेंगे। इसमें आसान शब्दों का, आसान वाक्यों का प्रयोग किया गया है। सबसे पहले आपको दो चीजों से स्टार्ट करना है। पहला यहाँ पर लिखना है डियर रेखा, अपना जो बहन की छोटी बहन का नाम है उस यहाँ पर वहाँ वो लिखना है आपका। तो यहाँ हो जाएगा डियर रेखा, आप अपना बहन का नाम यहाँ पर लिख सकते हैं, छोटी बहन का। उसके बाद दूसरा जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आपको लिखना ही होगा कि कहाँ से आप पत्र लिख रहे हैं। जहाँ से भी लिखते हैं वहाँ का यहाँ पर आपको स्थान का नाम दिया जाता है। तो आप उस समय अपने एग्जामिनेशन हॉल से लिख रहे होंगे, तो आपको यहाँ पर एग्जामिनेशन हॉल लिखना है और उसके बाद उस तारीख को लिख देना है जिस तारीख को आप लिख रहे हैं। तो 17 फरवरी 2023 को लिखेंगे तो उस तारीख को यहाँ पर आपको लिख देना है। अगर आपको यहाँ पर कहेगा कि आपने पिताजी के पास एक पत्र लिखे जिसमें आपको, अ, कुछ सम बुक बाय करने के लिए, अ, लिखना है, तो उसमें आपको यहाँ पर डियर फादर हो जाएगा सिर्फ। तो आपको फॉर्मेट याद रखना है, यहाँ पर डियर रेखा हो जाएगा, एग्जामिनेशन हॉल, उसके बाद आपको यहाँ पर डेट देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, तो अगर आप अपना हाल समाचार बता दीजिए पहले, या जिससे आप लिख रहे हैं उसका हाल समाचार पूछ लीजिए। तो यहाँ पर लिखे हैं हेलो, हेलो मतलब नमस्ते, how are you, आप कैसे हैं, I hope you would have been doing well, मुझे जो है ना आशा है, I hope मतलब कुछ मुझे आशा है कि आप वहाँ पर डूइंग वेल मतलब वहाँ पर आप अच्छा कर रहे होंगे। I am also good here, और मैं भी यहाँ पर जो ना ठीक हूँ। I am also here, I मतलब मैं भी यहाँ पर जो ना अच्छा हूँ, ठीक हूँ। ये आपको इतना बात जो है ना सब में लिख सकते हैं, इतना बात। ये वाला छोड़कर जो है ना आप इसमें चाहे तो सब में ये बात लिख सकते हैं, ये आप याद ही रख लीजिए। पहले आपको उसका हाल समाचार पूछना है, उसके बाद अपना हाल समाचार बता देना है कि I am also good here, मैं भी यहाँ पर ठीक हूँ।
उसके बाद देखिए इसमें है ना अपना आपको बना के लिखना है, अपनी परेशानी को इसमें लिखना है। जिसमें परेशानी रहता है उसमें परेशानी लिखते हैं, इसमें तो खुशी का बात है तो आपको इसमें खुशी को जाहिर करना है कि क्या क्या आपको खुशी हो रहा है। तो yesterday I got, got to know about your result and I am really overwhelmed too. यहाँ पर आपको दिख रहा है, थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं। ये कह रहा है क्या, I got to know about your yesterday, मतलब जो है ना कल जो है आपका कि मुझे पता चला है तुम्हारे रिजल्ट के बारे में, तुम्हारे परिणाम के बारे में, और मैं उसे जानकर बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ, ओवरवेलमेड हूँ, मतलब बहुत ही ज़्यादा वास्तव में मुझे बहुत ही खुशी हुई है। See that you have stood first in your class ninth B S E B board. आप जो है Bihar board में जो है ना प्रथम स्थान प्राप्त किए हैं क्लास नाइन्थ में, इसे जानकर मुझे वास्तव में बहुत ही ज़्यादा खुशी हुआ। उसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है कि many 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 congratulation to you my dear and may God bless you. जो है ना इसके लिए आपको बहुत बधाई और भगवान आपको ऐसे ही आगे जो है ना आग-, आगे आप तैयारी करते रहे और आगे बढ़ते रहे। उसके बाद आपको लिखना है I am extremely happy, मैं जो है ना इससे अत्यंत ही प्रसन्न हूँ, अत्यंत खुश हूँ, बेहद खुश हूँ। उसके बाद नेक्स्ट आपको लिखना है यहाँ पर, इतना भी लिख दीजिएगा तो बहुत हो गया, आपको अपना भाषा बनाकर यहाँ पर लिखना है। उसके बाद देखिए एंड विश that you है जो है ना, and wish that you will continue your hard work as you know that hard work has no substitute and fulfil all your dreams, stay blessed and blessed and keep it my love. कह रहा है कि आप इस तरह के जो मेहनत कर रहे हैं, हार्ड वर्क, इसे बनाए रखें, लगातार करते रहे और आगे भी आपको इसी तरह के सफलता मिलेंगे और जो आपके ड्रीम्स हैं वो भी पूरा होंगी, मेरा यह आशीर्वाद है। उसके बाद ये यहाँ पर my love, मेरे प्यारे, उसके बाद आपको लिखना है योर, अ, लविंगली, मतलब आपका जो है ना प्यारा हो गया। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नाम देना है, तो यहाँ पर कोई लड़की लिख रहा है तो वहाँ पर ये अपना नाम दे दिया है, तो यहाँ पर आपको अपना नाम देना है। उसके बाद इस तरह से जो है ना आपका जो है ना लेटर कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद चलिए हम लोग ने-, नोटिस की ओर चलते हैं। उसके बाद हम लोग पहले मैसेज देख लेते हैं, उसके बाद नोटिस देख लेंगे। तो मैसेज जो है ना बहुत ही आसान है, क्योंकि इसे जो है ना आप 30 से 40 ही वर्ड में लिखना कहता है। तो इसमें मैसेज आपका एक उदाहरण लिए हैं यहाँ पर कि you are Hrithik, ये भी हो सकता है, पूछा जा सकता है। तो you are Hrithik, write a message in about, uh, 30 to 40 words asking Ravi to come over to your house in the evening for combined study. जो कह रहा है कि आप एक ऋतिक हो, जो ना तुम एक ऋतिक हो, मतलब आपको एक नाम दे दिया गया है कि आप ऋतिक हो, और कह रहा है कि एक जो है ना मैसेज लिखने के लिए राइट ए मैसेज 30 से 40 वर्ड में एक मैसेज लिखना है और आपको रवि से पूछना है कि आप जो है ना मेरे घर आ जाओ, हम दोनों मिलकर जो है ना कंबाइंड स्टडी करेंगे। तो इस तरह से पहले आपको लिखने ऊपर क्या करना है, पहले मैसेज दे देना है, उसके बाद आपको जो क्वेश्चन नंबर होता है क्वेश्चन नंबर का आंसर देकर उसके बाद आपको यहाँ पर ये लिखना है। लिखना है कि Ravi today you come to my house, I need you to know about some subject we will be able to study well, here to here together, यहाँ पर टुगेदर होगा, हेयर टुगेदर। तो इसका अर्थ है कि रवि तुम जो है ना आज मेरे घर आ जाओ, जो है ना ऋतिक बोल रहा है कि रवि से कि आज तुम मेरे घर आ जाओ क्योंकि हम दोनों को जो है ना I need you, मुझे ना तुम्हारा ज़रूरत है, तुम्हें जो है ना कुछ सब्जेक्ट में पकड़ अच्छा है तो दोनों मिलकर जो है ना साथ साथ जो है स्टडी करेंगे। तो यही आपको छोटा सा मैसेज के रूप में लिखना है और यहाँ पर आपको डेट दे देना है 17 फरवरी 2023 और समय जिस समय लिख रहे हैं तो हो सके तो समय भी यहाँ पर दे सकते हैं। उसके बाद नोटिस की बात करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है आपका नोटिस। तो नोटिस में भी आपको जो है ना इसमें पहले आपको ध्यान रखना होगा, अगर देखिए इसमें कुछ समझ में नहीं आता है तो जो क्वेश्चन में जो सब्जेक्ट दिया गया रहा है उसको अंत में अगर नहीं कुछ लिख पाते हैं तो उसी को लिख दीजिएगा नोटिस के रूप में, थोड़ा सा बनाकर चेंज करके आपका हो जाएगा। फिर एक you are अमर, जो ना आप अमर हो, the secretary of the sport council of your school, writer write जो है ना write a notice in about sixty to seventy words में लिखना है, 60 से 70 वर्ड्स में आपको एक नोटिस लिखना है। और आपको कहा गया कि आप एक अमर हो और जो कि जो है ना खेल कूद का जो है ना आप सेक्रेटरी हो, सचिव हो, तो उसी के संबंध में आपको विद्यार्थियों के एक कॉलेज में जाकर नोटिस देना है कि जो भी विद्यार्थी इच्छुक हैं इस खे-, खेल में भाग लेने के लिए, पार्टिसिपेट होने के लिए, वो इसमें अपने क्लास टीचर के पास जाकर नाम लिखवा ले। तो उसी के बारे में यहाँ पर आपको थोड़ा सा लिखना है। हाँ, तो पहले आपको नोटिस ऊपर में लिख देना है, उसके बाद है एनुअल स्पोर्ट्स शॉर्टली। तो यहाँ पर है this notice is for students of sports and would like to know that who all are interested in the annual sports day which will be held at the school. तो यहाँ पर इसके कहने का अर्थ है कि this notice, यह जो नोटिस है यह उन स्टूडेंटों के लिए है जो खेल कूद में भाग लेना चाहते हैं, जिसे खेल कूद में इंटरेस्ट है, और यह जो है ना वार्षिक रूप से एक जो है ना खेल का आयोजन किया जा रहा है आपके स्कूलों में। उसके बाद आपको नेक्स्ट में यहाँ पर लिखना है। उसके बाद क्वेश्चन आंसर भी हम लोग देखने वाले हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट। उसके बाद यहाँ पर लिखना है आपको कि ground and there are various events, उसमें बहुत सारे इवेंट्स होने वाले हैं, जैसे हो गया लाइक, जैसे लॉन्ग जंप हो गया, लंबी कूद, मैराथन हो गया, हाई जंप हो गया, ऊंची कूद, डिस्कस थ्रो, उसके बाद जेवलिन थ्रो मतलब जो भाला फेंक होता है, एंड मेनी मोर, और बहुत सारे। If anyone is interested to participate then give your names to your class teacher. अगर जिसे भी इसमें रुचि लेना है, इसमें मतलब भाग लेना है, वह अपने क्लास टीचर वर्ग शिक्षक पे शिक्षक के पास जाकर अपना नाम लिखवा ले। यहाँ पर अमर सेक्रेटरी जो आपको नाम दिया गया है उसको यहाँ पर लिखकर और सेक्रेटरी लगा देना है। उसके बाद चलिए हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वो भी देख लेते हैं जो आपके पेपर में हमेशा रहने वाला है।
तो क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है और इसमें आपको पाँच ही बनाना होता है और ये दस नंबर में पूछा जाता है। पहला प्रश्न है कि in which situation does the writer find himself in the cinema. जो है ना राइटर जो है अपने आप को सिनेमा घर में, सिनेमा घर में जो है वह कैसा महसूस करता है। तो वह जो है ना कि, अ, in this in the cinema he finds, वह किस चीज़ को खोज, खो देता है, खोनाता है। तो ही finds himself in a hopeless situation. जो है वह राइटर जो है सिनेमा घर में वह किस सिचुएशन में रहता है, तो वह जो है होपलेस सिचुएशन में रहता है। तो इसमें थोड़ा सा ही है, वैसे प्रश्नों के लिए है जिसका जो है कम वर्ड में आंसर हो जाता है। तो in the cinema he finds himself in a hopeless situation, वह होपलेस सिचुएशन में था। उसके बाद नेक्स्ट है कि what, what do bird and women, uh, symbolise in the story once upon a time. जो है वंस अपॉन ए टाइम जो स्टोरी आप पढ़े हैं उसमें बर्ड हो गया पक्षी और जो महिलाएँ हैं वह किस चीज़ को सिग्निफाइज करता है। इसमें है कि बर्ड सिग्निफाइज हर लैंग्वेज, बर्ड जो है पक्षियाँ जो है वह जो है ना किसका प्रतीक होता है, तो वह भाषा का प्रतीक होता है। और वुमेन जो है वह, अ, जो है ना पार्ट, जो है ना प्रैक्टिसिड वाटर, मतलब प्रैक्टिसिड वाटर जो है ना वह जल का जो है ना एक प्रतीक के रूप में महिलाएँ जो है once upon a time story में दिखाया गया है। फिर नेक्स्ट है कि what type of smell does the porter emit. जो है ना पोर्टर इमिट जो है ना वन जो कुली होता है वह कैसा स्मेल करता है, कैसा स्मेल उत्सर्जित करता है। तो the porter emits a sulphur like, sulphur like sour smell, मतलब जो, अ, पोर्टर इमिट्स था वह जो किसका उत्सर्जन करता है, तो वह जैसा, अ, उत्सर्जन करता है वह होता है आपका सल्फर के जैसा खट्टा गंध वाला होता है। तो इसका आंसर देगा sulphur like sour sweet smell. फिर है according to William Cowper why is life bitter in towns. कह रहा है कि कुली की जो है विलियम कॉपर के अनुसार जो है ना लाइफ जो है ना कहाँ पर ही, अ, बीटर होता है टाउन्स में, शहरों में। तो किस प्रकार से लाइफ होता है शहरों में, तो वो आपको लिखना है। तो human life is better because it is full of diseases and troubles and sufferings. जो है ना मानव जीवन जो है यह पूर्णता जो है ना रूप से रोगों से भरा हुआ है, अ, रोगों से पीड़ित है। उसके बाद आपको नेक्स्ट लिखना है a man has to face a lot of difficulties and sadness. और जो मनुष्य है उसके जो फेस पर हमेशा जो है ना हमेशा डिफिकल्टीज और सैडनेस उदासीपन बना रहता है। करा how did Halku warms himself in the orchard. जो है ना हल्कू द था, हल्कू जो था वह बगानों में अपने आप को कैसे गर्म करता है, तो Halku warmed himself in the orchard by burning leaves of the tree, मतलब वह पेड़ पौधे के पत्तियों को जलाकर अपने आप को गर्म करता है। फिर है कि which animals messes up with Mrs Green Yard. जो है ना मिसेज ग्रीन यार्ड को कौन सा एनिमल जो है वह परेशान करता है, तो इसमें हो जाता है dog messes up Mrs Green Yard. जो है ना कुत्ता जो होता है ना उसे उन्होंने ही मिसेज ग्रीन यार्ड को जो है ना तंग किया था।
उसके बाद नेक्स्ट आपका सातवां प्रश्न है कि how would Gillu inform that he was hungry. जो है ना गिल्लू जो है ना गिल्लू कैसे, महादेवी वर्मा का लिखा हुआ है कि वह कैसे भूख लगने पर वह किस तरह का इशारा करता है या किस तरह से उसे सूचित करता है पोएम, पोएट को। तो इसका हो जाएगा आपका कि व्हेन गिल्लू वाज हंग्री, जब गिल्लू भूखा होता है तो वो वुड इन्फॉर्म बाय ट्विटरिंग चिक चिक, मतलब जब गिल्लू को भूख लगता है तो वह एक चिक चिक की ध्वनि जो है निकालता है, एक चिक चिक की ध्वनि उसको निकालता है गिल्लू जब उसे भूख लगता है तो। उसके बाद नेक्स्ट आपका कि मेंशन वन वन थिंग या feature which Indian films need, जो है ना आपको कुछ ऐसे एक चीज़ बताना है जो इंडियन फिल्म्स के लिए बहुत ही जरूर, ज़रूरत है इंडियन फिल्म को। तो Indian films needs mere imagination and integrity, मतलब जो है इंडियन फिल्म को जो है इमेजिनेशन मतलब uh, हो गया कल्पना और जाके इंटीग्रिटी की जो है ना ज़रूरत है। तो इस तरह से आपको इसका uh, लिखना था आंसर। आशा है कि आपको पूरा समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग Subjective Question को भी देखने वाले हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।